प्रिस सब्सक्राइब तू आवर चैनल और प्रिस्ट बिल आइकन फार मूर अपडेट हलो दोस्तों विलकम तू ओडी इस्टेडी पॉइंट स्वावत है आप सभी का अपनी यूटूब चैनल ओडी इस्टेडी पॉइंट में सो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि हमारे चैनल ओडी इस्टेडी पॉइंट पर मैथ और रिजिनिंग की आल कम्पेटी उग्जाम के लिए क्लासेश चलाई जाती है जिसमें दोस्तों आज मैथ का रेशियो एंड प्रपोर्शन यानि के अनुपाद और समानुपाद का पार्ट टू लेकर आया हूँ तो दोस्तो इस वीडियो में यानि की अनुपात और समानपात के पाट टू में मैंने 5 ठिक और 5 कांसेक्ट के साथ 10 कोस्टन लेकर आया हूँ जिसमें प्रतेग टिक और प्रतेग कांसेक्ट पर 2 कोस्टन हैं दोस्तो अगर आप दोस्तों वीडियो में सुरू से अंतक बने रहते हैं तो आपको ऐसा कोई भी कोश्चन होगा कि नहीं जो समझ में नहीं और दोस्तों किसी भी कोश्चन को आप 5-10 सेकेंड में लगा सकते हैं अगर दोस्तों आप वीडियो में सुरू से अंतर बने रहते हैं और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को सेयर नहीं किया है तो सबसे पहले सेयर कर देए और हमारी चैनल ओडिश्टरी पॉइंट को सब्सक्राइब नहीं किया है B N पाते C बरावर 2 N पाते 1 C N पाते B बरावर 1 N पाते 2 D N पाते E बरावर 3 N पाते 2 तो A N पाते B N पाते C N पाते B N पाते E का मान ग्याद करना है इस question को दोस्तों कैसे साब करेंगे तो दोस्तों जहां से देखिएगा हमको क्या ग्याद करना है A अनुपाते B अनुपाते C अनुपाते D अनुपाते E तो सबसे पहले इसको नोट डाउन कर लेगे आपको नोट कर लेंगे A अनुपाते B अनुपाते C अनुपाते D अनुपाते E ऐसे आपको नोट कर लेना है फिर A अनुपाते B कितना दिया एक अनपाते चाव यहां पर एक रख दिए और इसके जग़ा पर 4 रख दिए फिर अप् inventor कर दो लमाक टर्वों स्युष्छ तो एक अपना है नुआ अब देखे दोस्तों इसके सामने यहां पर भी खाली है यहां पर भी खाली है तो जिसके सामने जो खाली गाएगा वही तो कभर करेंगा और ली चाइब सामने चार चार यहां पर भी खाली है तो दो किसामने खाली गया यंदि यहां पर दो आ सब लगा आदें सापनी ही यान यहां पर दो दो chana अनुपाते, पे चार दुना आठ एकमाट तरीक 24, अनुपाते, पे चार एकम चार एकम चार तियां 12, अनुपाते, चार एकम चार दुना आठ तरीक 24, अनुपाते, चार एकम चार दुना आठ तुना 16, इस तरीके से हमने देखा दोस्तों, कि A अनुपाते, B अनुपाते, C इसको आम मिनिमाइज भी कर सकते हैं तो दोसे सब को कैंसिल करेंगे तो आपका होगा तीन अनुपाते, बारह अनुपाते, छे अनुपाते, बारह अनुपाते, फिर होगा आपका क्या आठ, इस तरीके से आपका A अनुपाते, B अनुपाते, C अनुपाते, B अनुपाते, E बरावर, तीन अनुपाते, बारह अनुपाते, छे अनुपाते, बारह अनुपाते, लागाना है उसको कर दो देखें mobile नूल में गया एक नुल उन्हीं है उन्हीं से पहले जैसा कि पहला कोश्चन आप लगा था इसको भी लगा रहा है क्या निकाना ए नुपाते भी तो साथसरे पहले दोस्तो ए बी स्थी मीन काला पढ़ेगा ए अनुपाते भी अनुपाते चीन अफ्लोड कर दिए एइन पार दिखा दो यहां पर रख दीजिए नो फिर प्र बार्वरण दो सब्स्रेकwritten तो यहां पर टीन हो जाएका आप देखिए 5 के तो खाली है 30 आप पर हैं Scholस तो त्यूत हैं लिए दो कप जंगा ये चैनल कर दो दो पांत या पंदर दुना 30 अनुपाते पांत या पंदर तिया 45 आप देखिए कुछ इसमें मिनिमाज हो रहा है दोस्तों आप देख रहा है कि कुछ भी आप इसमें कामन नहीं ले सकते हैं तो दोस्तों आपका एक अनुपाते एक हमांन कितना आपका इस को planning कितना है या agan सबाइब D बराबर 4 अनुपाते 45 अब दोस्तों अगर पुछता कि B अनुपाते C कितना होगा तो B का मन कितना है 10 और C का मन कितना है 30 तो B अनुपाते C बराबर 10 अनुपाते 3 या या कर सकते हैं 1 अनुपाते 3 ओके दोस्तो इस तरीके से आप ऐसे question दोस्तो सामों कर सकते हैं 5-10 सेकेट में अब दोस्तों देखते है question number 3 किस प्रकार से है question number 3 देखिए बोला है कि 2 संख्याओं में 3 अनुपाते 2 का अनुपात है जबकि उनका योग 150 है तो छोटी संख्या ग्यास की दिए दो संख्या किसी तीन अनुपाते 2 में तो मैंने माल लिया कि हमारी पारी संख्या जो है पारी संख्या क्या है तीन यक्स तो तीन एक्स माल लिया आद दूसरी संख्या हमारा क्या है कि आ यह पें के यहा वह को एक सब्सक्राइब और ऐसे का जोटा है उपाइं इसे किन वाली का थाए कि उड़े 30 कितना हो जाएगा साथ यानि छोटी संख्या कितनी है साथ इस तरह पूटा की बड़ी संख्या कितना होगा तो बड़ा अनुपास कौन सा है तीर एक सवाला सीन में एक स्क्राइब कितना है तीस तीस से पुड़ा कर देते तो नबबे इस तरह बड़ी संख्या आपका नबबे आ चोटी संख्या साथ क्या पूटा चोटी संख्या तो आपका एंसर साथ हो जाएगा अब दोस्तों देखते हैं कि कोश्च इसी टाइप क यानि कोश्चन नमबर थ्री की तरह एक कोश्चन और लेंगे दोस्तों जैसा कि मैंने कमिट्मेंट किया था कि एक त्रिक पर दो कोश्चन आपके होंगे इस कांसेट्ट तो दोस्तों देखते हैं कोश्चन नमबर फूर जैसा कि बोला गया है कि तीन संख्याओं में 10 अनुपाते 15 अनुपाते 24 का अनुपात है यदि तीनों संख्याओं का योग 98 हो तो बड़ी संख्या गयाती लिए बोला है कि तीन संख्याओं में 10 अनुपाते 15 अनुपाते 24 का अनुपात है यदि तीनो संक्याओं का युग 98 है, तो बड़ी संक्या घ्यापती दी, मैंने माल लिया है कि तीन संक्याओं ए, बी और सी है, अनुपाद किना थि आ मैं दी, 10, 15 संख्याइं एक 10 यक्स है दूसराbenका 15 से आपका तो जिसका नुपांट बला होगा हो बला हो भली संग्या होगी तो Estamos Chemical assignment 24 सकामंद कितना निकाल लेया चालंप दिना 48 इस तरह समक्सर या उगा जिसका अनुपात बड़ा होता है तो 24 यक्स बड़ा है तो 24 दिन 48 मेरा एंसर होगा अब दोस्तों देखते हैं किस तरीके से आपको सालू करना है जैसा कि मैंने बताया हूं कि एक कांसेट पर एक ट्रिक पर दो कोस्टन है किस तरीके साथ को सालू करना है बोलाएं A B C को 2400 रुपए दो अनुपाते तीन अनुपाते पांच के अनुपात में मिभाजित किया जाता है तो B को कितने रुपए मिलेंगे तो A B और C में अनुपात कितने कितने का दे दिया है दो तीन और पांच का तो दो तीन और पांच का आप माल लिए A को 2X मिला है और B को 3X मिला है और C को 5X मिला है इनके भी तनपात फिर बोला है 2400 रुपए वो बाटा जाता है यानि 2X प्लस 3X प्लस 5X का जो टोटल का योग है वो 2400 के बराबर है तो कर दीजिए 2X प्लस 3X प्लस का 5X बराबर 2400 है तो 3 और दो 5 पांच पांच 5 दस यानि 10X बराबर आपका 2400 हो गया दोस उतबर कितना अगया 2004 अगर दोस्तों देखिय हमसे पूचा घ्यादा रहा है बोला है बीको कितने मिलेंगे भी का जान थेabi तो 242-40 कि से पुल आप Σाथ सो बीस इस तरह बीक गो सबस्क्राइब दोस्तों देखते हैं किस तरीके से साल करना है कि जैसा कि बोला गया है कि A B C में 3500 रुपए इस प्रकार वितरित किये गए कि A संबंदे B बरावर 5 संबंदे 4 है तदा B संबंदे C बरावर 3 संबंदे 2 है तो C को कितना मिला A पूछ रहा है तो सबसे पहले दोस्तों अब A B और C नोट कर लेना है पर देखिए पांच और चार यहां पर नोट कर लेना है तो पंद्र नोट कर लेना है तो पंद्र हो गया अनुपार यह पर अनुपार लगा जिए इस तरीखे से A का अनुपाद 15 हो गया, B का अनुपाद 12 हो गया, C का अनुपाद 8 हो गया बोलाए 35 उरुपे में सब को बाटना है, तो कितना हो जाएगा? 15 यक्स प्लस का 12 यक्स प्लस का 8 यक्स बराबर 35 यानि 15 और बारे कितने होते हैं? 15 और बारे 27 और 8, 35 तो हो जाएगा 35 यक्स प्लस का बाबर आपका कितना हो गया, 100 बोला है कि C को कितना मिला, C को कितना रेशियो मिला है? 8 रेशियो, यानि 8 यक्स तो कितना मिलेगा? इस तरीके से दोस्तों आप साल्व कर सकते हैं, within 5 to 10 सेकेंड में किसी भी कोश्चन को यह तो हमारा पहला तरीका था किस तरीके से कोश्चन नंबर 6 को साल्व किया जाए? एक तरीका और इसको साल्व करने का उसको भी देख लिए दोस्तों जो तरीका आपको समझ में आएगा उसको बनाएगा, जैसे इस कोश्चन नंबर 6 को एक तरीके साल्व कर सकते हैं, जैसे दिया है, A अनुपाते B वराबर कितना दे दिया है? पांच अनुपाते 4, अब B अनुपाते C वराबर दे दिया है, 3 अनुपाते 2, अब देखिए दोस्तों, B का अनुपाते यहाँ पर 4 है, B का अनुपाते यहाँ पर 3 है, दोनों में सेम होना जाए, तो दोनों में सेम करने के लिए का करेंगे? इसमें 3 से बुड़ा कर के इसमें चार्ट कर दिंगे उड़ा इसलिए कर रहा हूं कि बी की बहलू दोनों जगर से दिखें से मुग चार्थ यहां पर भी नवर यह तो पांतिया पंद्र है बट्टे बार है बरावर पांत चार्थियां बारे बट्टे-8 अपश्टें दोस्तों एबी इसी यह प्लस बारह यह प्लस आठ यह प्लस अट यह बराबर हो जाएगा तो दोस्तों चाहे इस से लगाई जोनों तरीके बता दिये हैं जो तरीका आपको समझ जाए उसको आप कर सकते हैं किस तरीके से उसको साब करना है और इस पर ट्रीक कौन सा काम करता है उसको लेखते हैं आप डोस्तो देखते हैं गोशनीं किस प्रकार से अपको साथ करना है को सब्सक्राइब और कोशनीं ऑपने करना है अगर पर अच्छी तरीके से अपने इलगा सकते हैं तो दोस्तों देखते हैं कैसे इसको सावर करना है जैसा कि मुला गया है एक थैले में एक रूपया पचास पैसा पचीस पैसों के सिक्कों की संख्या एक अनुपाते चार अनुपाते चार के अनुपात में है यदि उनका कुल मुले 200 रूपया है तो 25 पैसे को सिक्कों की संख और 25 पैसे 1 रुपया 50 पैसा के सिखों का अनुपाद कि सिखों का अनुपाद किसमें है आपका किसन पाद में है एक अनुपाद ते 4 अनुपाद दे 4 4 अब दोस्तों देख रहा है आपकी टोटा बैलूर रुपए में डिया है 200 रुप्या सबसे पहले रूपय चाहां लेकिन इसकी 50 पैसे की तो 50 पैसे पैसे को रूपय के लिए क्या करते हैं इसवें 2 से निवाइट कर दिया बराबर है 200 आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों कि आजार ऐसा इसलिए हुआ दोस्तों क्योंकि टोटल पहलू आपका जो है कुल मिला के जो रुपए हैं वह रुपए में दिया है इसलिए 50 पैसा और 25 पैसा दोनों को रुपए में चेंज करना पड़ा तो 50 पैसे के सोट डो पाथ होते हैं और एक रुपए में 25पैसे कर चार पाथ होते हैं अब इसको सालीब करने हैं डो से दोस्तों आपका हो गया 200 तो यहां से की तरीके से दोनों कोस्टन देख लेते हैं अब मानने कोई अरूत नहीं है आप माइंड में तक सकते हैं यह प्लाश चार एंगर सकते हैं तो मैंने समझाने के लिए अब लिए लोट कर दिखाया है अब दोस्तों सेम आंसे योपर आप देखते हैं जो की कोशिन नंबर सेवेन की तरह सालोग करना है और देखते हैं और कि पार आण कर देखते हैं कोच्चन नम्ब्र एप ने क्या जैसके बुला एक संदूक में एक रुपया पच्चास पैसा पैसे के सिक्कों का अनुपाद दो रुपात है तीन अनुपात है यदि कुल सिक्कों का मुल एक 180 रुपया है गेंज है vinden तो 50 पैसे के सिंः चलम में क्या पत्ताइक पर इसके और devult कितना तो इग रुपया बोलाया कुल मुल एक 180 रुपय के बराबर है यानि सब को हमको रुपय में चेंज करना है तो यह रुपया में इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है यह त्री पच्छास पैसे का है यह चेंज करने के लिए करते हैं दो से दिवाइट दो से कर दिया प्लस चार एकस है यह 25 पैसे का सिक्षा है तो 25 पिस पैसे को रुपय क répondu किकल वाइट करते हैं 4 से चार डिवाइट करते हैंao किदने बराबर कितने की रुपय का superstar एक कितना हो जाएगा एक्स एक्स प्लस दीयग'S प्लस प्लस ठीयग सब्स्टी अब इसको चाव करते हैं और इसको साव करते हैं दोस्तों तो तीन दुलाच छ्है एक्स और 3 सब्सक्राइब कर सकते हैं अब दोस्तों देखते हैं सब्सक्राइब कर दोस्तों देखते हैं कोश्चन नमबर नौ और कोश्चन नमबर दस सेम कांसिप्ट पर दोनों ही कोश्चन है जो कि इस पर मैं लगाई कांसिप्ट का यूच करके दोनों कोश्चन लगाएं अगर दोस्तों आप कोश्चन नमबर नौ द्यान पर दोनों समझ लेते हैं तो इस आप सालू कर सकते हैं सो दोस्तों आतों देखते हैं कैसे जातों किया है तो सबसे नुदू के और दूसरा अंग अनुपाद कितना दे दिलहा है तीन अनुपाते दो तो तीन अनुपाते दो यहां पर आपको नोट करना है फिर बैक अनुपात दो अनुपात एक तो बैक का अनुपात कितना ने दिया है दो अनुपाते एक फिर परतिक चार हजार बचाता है यानि राम भी चार हजार बचाता है और स्याम भी 4000 बचाता है एक बात हमेशा द्यान में रखना है कि हमेशा और हमेशा उपर वाले रेशियो से आप यूज करके किसी भी चीज को ग्याद करते हैं सबसे पहले रेशियो का रेशियो से कंपेड कराईए यानि 3 का गुड़ा 1 में करेंगे तो 3 आएगा फिर 2 का गुड़ा 2 में कराएंगे तो 4 तो 4 जैसे 3 गटाएंगे इतना 1 रेशियो, हमेशा पढ़ी बहली में से छोटी बहलु गटाना जैसा कि 3 एक कं 3 आद 2 ये दूना 4, तो 4 में 3 गटाएंगे एक, यानि एक रेशियो गडाबर, 4000 गड़े 1, 4000 गड़े 2,8000, तो 8000 में 4000 गटाएंगे तो 4800, यानि एक रेशियो की मेल हुआ पर 4,000 आ गया कैसे निए कि तरीके से रां की 2,000 हो जाए है सबसे पहले मेंamm distributor कि राम और करना है में सबसे कर लेना है तो सबसे पहले रेसियों का रेसियों से लिवीं जाहरius करने ट्नी फैने दो बल्रvell करने यानि कि एक गणाएंग करने टू product इक रेशियो वड़ाब 4 यार आ गया तो बोला है राम किया है राम को किन्हा रेशियो मिला तीन रेशियो वड़ाबर writing यार जाया तो तीन रेशियों वड़ाबर करें मैं तो दूस्तों को लेखते हैं को बीकी और बी की आया का नुपाथ 5 नुपाथे 3 है जबकि उनके बेका नुपाथ 9 नुपाथे पाँच है यादीवए क्रमशड तेरे सो और नाव सोड पजाते रहें तो बीं की आए बता कौन कैं ये बता Bulड कर दिया है और या रहा है और इति वह जो het जाता है जैसा कि मैंने आपको बताया कि रेशियो का रेशियो से यानि 5 का 5 वें 25 वें 27 में 25 गटाएंगे, तो 2 ratio, तो 2 ratio गराबर किन्दना जाएगा? 13 का गुणा 5 में कराएंगे तो 65, 9 का गुणा 9 सम कराएंगे तो 9, 81, 100 तो 81, 100 में से 65, 100 गटा देंगे, तो 2 ratio गराबर आपका जाएगा 16, 1 ratio गराबर 800, तो बोला है, B की आएगा बताएगी, B को कितना रेशियो मिला है? 3 ratio, 1 ratio गराबर 800, तो 3 ratio गराबर कितना जाएगा? 2400, इस तरीके से B का आएगा तितना जाएगा? 2400 Question No.10, एक बार रेपीट करता हूँ, जयान से देखे, सबसे पहले मैंने A और B दो लोग थे, उनके आएगा अनुपाद 5, 90, 3 था, उनके ब्याएगा अनुपाद 9, 5 था A बोला है, 1300 बजाता है, और B 900 बजाता है, जयासा कि मैंने बताया कि रेशियो का रेशियो से लेना है, तो 5 का गुड़ा 5 में कराएगा 25, और 9 का गुड़ा 3 में कराए 27, तो 27 में 25 गटाएगे 2, तो यहाँ पर 2 ratio बराबर, अब देखे, 13 का गुड़ा 5 में 65, और 9 का यानि 2 ratio के बहने 1600 आगे, 1 ratio बहने 1800, तो बोला है, B की आए, B को कितना ratio मिला, 3 ratio, एक ratio बराबर 800, तो 3 ratio बराबर 2400, इस तरहिके से B की आए 2400 हो जाएगा, तो दोस्तों A मैंने बताया, ratio and proportion के 5 concept और हर एक concept पर 2 questions, तो दोस्तों अगर वीडियो को आप शुरू से लाश्ट त तो रेशियोन प्रोपोशन के ऐसे कोश्चन किसी भी एक्जाम में आपके छूटेंगे भी नहीं और मिनिमम पांच से दस सिकिन में आप किसी भी ऐसे कोश्चन को साल्ब कर सकते हैं तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो जादा जादा लाइक सेर और सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल ओटी इस्टडी पॉइंट को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यमाद